बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, Assalam o Alaikum. Welcome to my YouTube channel Cook with Aqeela Yameen. आज मैं आपके साथ इस वीडियो में दो चटनी की रेसिपीज़ शेयर करूंगी, एक इमली की खट्टी मीठी चटनी और एक Hari chutney की Recipe. तो ये दोनों चटनियाँ छोलों की चाट में यूज़ होती हैं। ये दोनों चटनियाँ बहुत ही फ्लेवरफुल होती हैं और ये चाट के फ्लेवर को डबल कर देती हैं। तो आइए Recipe बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने एक पाव इमली ली थी और उसे मैंने पानी में भिगो दिया था। आधे घंटे बाद मैंने उसके बीज निकाल के अलग कर दिए थे और इसे एक स्टेनर की हेल्प से छान लिया था। तो उसे मैंने एक पैन के अंदर ऐड कर दिया है। फ्लेम को मैंने ऑन कर दिया है मीडियम हीट पर। अब मैंने इसके अंदर एक कप पानी शामिल कर दिया है। अब मैंने इसको एक दफ़ा मिक्स कर लिया है। इसके अंदर मैंने 150 ग्राम गुड़ शामिल किया है, जिसे मैंने मोटा मोटा तोड़ लिया था ताकि ये जल्दी से डिज़ोल्व हो जाए। तो मैं अब गुड़ के डिज़ोल्व होने तक इसे पकाऊंगी। तो गुड़ अच्छी तरीके से डिज़ोल्व हो चुका है। अब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून सौंफ, जिसको मैंने क्रश कर लिया था। कुटी हुई लाल मिर्च वन टीस्पून, ज़ीरा मैंने लिया है वन टीस्पून भुना हुआ और कुटा हुआ, सौंठ का पाउडर वन फोर्थ टी स्पून, नमक मैंने इसके अंदर ऐड किया है हाफ़ टी स्पून, काला नमक मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ वन फोर्थ टी स्पून, कश्मीरी लाल मिर्च मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ हाफ़ टी स्पून। अब मैं इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी और इस पल्प को थोड़ा गाढ़ा होने तक पकाऊंगी। तो आप देख सकते हैं कि ये गाढ़ा हो चुका है। तो मैंने वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर को थोड़े से पानी के अंदर मिक्स कर लिया था और अब मैं उसको इसके अंदर ऐड कर रही हूँ और साथ साथ स्पून की हेल्प से इसको मिक्स भी कर रही हूँ। तो अब मैं इसको मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पकाऊंगी। तो आप देख सकते हैं इसे पकते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं मीडियम फ्लेम पर। तो मैं इसकी कंसिस्टेंसी आपको दिखा देती हूँ कि ये थिक हो चुकी है। तो मैंने फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है और रूम टेम्परेचर पे आने के बाद ये मज़ीद थिक हो जाएगी। और माशाल्लाह से ये इमली की खट्टी मीठी चटनी तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि इसकी कंसिस्टेंसी कितनी अच्छी है। आप इसे चाट में भी यूज़ कर सकते हैं और इसके अलावा आप इसे स्नैक्स के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये बहुत ही फ्लेवरफुल होती है, बहुत खट्टी मीठी होती है, बहुत ही मज़े की होती है।
तो आइए अब hari chutney बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए हमें कौन से इंग्रेडिएंट्स चाहिए होंगे, कितनी क्वांटिटी में, ये देख लेते हैं। तो मैंने हरा धनिया लिया है एक कप, पुदीना लिया है एक कप, हरी मिर्चें ली हैं मैंने पाँच अदद और नमक लिया है मैंने हाफ़ टी स्पून। तो इन सब चीज़ों को मैं एक ब्लेंडर में डाल दूँगी और थोड़ा सा मैंने पानी ऐड किया है ताकि अच्छी तरीके से ब्लेंड हो जाए और मैं इसको ब्लेंड कर लूँगी। ये बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स से तैयार होती है, लेकिन बहुत ही फ्लेवरफुल होती है। तो आप देख सकते हैं कि झटपट से ये दोनों चटनियाँ तैयार हो चुकी हैं और इन दोनों चटनियों को आप एक महीने तक फ्रिज के अंदर रखकर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी। तो अगर आपको मेरी ये Recipe पसंद आई है तो इस वीडियो को Like कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपीज़ कैसी लगी। तो अगली वीडियो तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।